जिस तरह से ईओ के ट्रांसफ़र कभी कांग्रेस वाले करा रहे हैं, कभी कॉमरेड साहब करा रहे हैं, कभी ये डेपुटेशन, कभी वो डेपुटेशन, ये परंपरा ठीक नहीं है और शहर के लिए भी ये अच्छी बात नहीं
पूर्व विधायक कृष्णाराम जी नाई भी खुलकर मैदान में है और उन्होंने स्पष्ट साफ कर दिया है कि मैं चुनाव लड़ूंगा। भाजपा पार्टी कृष्णाराम जी को मनाने का प्रयास करेगी।
है। कृष्णाराम जी यदि अच्छे कैंडिडेट को भारतीय जनता पार्टी यदि कैंडिडेट को टिकट देती है तो निश्चित रूप से कृष्णाराम जी भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट के साथ में रहेंगे, ऐसा मुझे पूरा विश्वास है।
कि टिकट की दावेदारी को लेकर आप, टिकट को लेकर आप कितने आश्वस्त हैं अभी?
पार्टी जिसे भी कैंडिडेट बनाएगी, हम सब मिलकर के हम भारतीय जनता पार्टी को जिताने का काम करेंगे। मैया जी का जो कार्यकाल है वो लोगों की बहुत बड़ी अपेक्षा इस बात की थी कि वो बिजली के लिए, किसानों के लिए संघर्ष करेंगे, लेकिन उन्होंने साढ़े चार साल में एक भी आंदोलन खड़ा नहीं किया। मैया जी ने जो अभी उप तहसील सूरसर बनाई और उसमें ये उत्तर साइड के और सोनियासर साइड के गांवों को डाल करके लोगों को बड़ी परेशानी में डाल दिया। भारतीय जनता पार्टी का विधायक डबल इंजन की सरकार बनाकर केंद्र में सरकार, फिर नीचे भारतीय जनता पार्टी की राजस्थान में सरकार, एक विकास के नए आयाम छुएगी।
नमस्कार, मैं असगर अली। आज हम श्रीडूंगरगढ़ में हैं और हमारे साथ हैं श्रीडूंगरगढ़ के कद्दावर भाजपा नेता रामगोपाल जी सुथार, जो श्रीडूंगरगढ़ में लंबे समय से सक्रिय है और भाजपा पार्टी में काफ़ी सालों से लगातार जुड़े हुए हैं और पार्टी ने इनको कई महत्वपूर्ण जिम्मेदारियां भी सौंपी हैं। लगातार पांच बार एक ही वार्ड से पांच बार पार्षद का चुनाव भी जीत चुके हैं। 2023 चुनाव में श्रीडूंगरगढ़ से भाजपा के दावेदारों में मुख्य रूप से इनको माना जा रहा है और लगातार ये गांव ढाणी गली मोहल्लों में लगातार लोगों से जुड़े हुए हैं व्यक्तिगत संपर्क के माध्यम से और लोगों की अक्सर जनसमस्याएं सुनते हुए नजर आते हैं। सबसे पहले रामगोपाल जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर।
नमस्कार, अभिनंदन।
हम गांव गली मोहल्ले में जा रहे हैं, हमारी चुनावी यात्राएं चल रही है, तो बहुत सारे लोगों ने हमें कहा कि आप रामगोपाल जी सुथार से भी उनका व्यू जाने, उनका इंटरव्यू करें, उनके विचार जानें। तो आज हम आपके पास आए हैं और बहुत सारी चुनावी चर्चा करेंगे। तो क्या लगता है इस बार 2023 का चुनाव श्रीडूंगरगढ़ में किस नज़र से देख सकते हैं? कांग्रेस, बीजेपी, आरएलपी, सीपीएम, या क्या लगता है इस बार बीजेपी है वो भारी पड़ेगी?
अब की बार 2023 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी का परचम फहराने वाला है और यहाँ पर लोगों की मानसिकता कमल को जिताने की पूर्ण रूप से बनी हुई है, केवल समय का इंतजार हो रहा है। पिछले दफा बिजली की समस्या को लेकर के और यहाँ के लोगों ने वोट दिए, जो कि साढ़े चार साल निकलने के बाद में किसानों की समस्या, बिजली की समस्या हो चाहे पीने के पानी की समस्या हो, जो की त्यों मुंह बाई खड़ी है। और वर्तमान प्रशासन से बिल्कुल पब्लिक है वो खफा है। आप भी गांव में गांव घूम रहे हैं, देख रहे हैं, लोगों के यही व्यू आ रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी की ओर पूरी जनता देख रही है और हम लोग पूरी मेहनत के साथ में एकजुट होकर, संगठित होकर भारतीय जनता पार्टी का कमल खिलाएंगे।
क्या लगता है वर्तमान जो विधायक है गिरधारी जी मैया, उनका साढ़े चार साल का कार्यकाल किस तरह से देखते हैं, कैसा रहा उनका कार्यकाल?
मैया जी का मैं वैसे व्यक्ति रूप से मेरे मित्र भी हैं, लेकिन मैया जी का जो कार्यकाल है वो लोगों की बहुत बड़ी अपेक्षा इस बात की थी कि वो बिजली के लिए, किसानों के लिए संघर्ष करेंगे, लेकिन उन्होंने साढ़े चार साल में एक भी आंदोलन खड़ा नहीं किया। आंदोलन के नाम पर ही वो जीत कराए थे और लोगों की यही इच्छा थी कि हम सबको इस मामले में पूरी राहत देंगे। और मैया जी ने जो अभी उप तहसील सूरसर बनाई और उसमें ये उत्तर साइड के और सोनियासर साइड के गांवों को डाल करके लोगों को बड़ी परेशानी में डाल दिया, जबकि लखासर में तो संघर्ष करने के बाद में इन गांवों को निकाल दिया, लेकिन सोनियासर जैसे दूरगामी गांवों को इस तरह से इस उप तहसील में डालने से लोगों को बहुत बड़ी दिक्कत होगी और लोगों का गांव में विरोध भी काफ़ी है।
क्या लगता है विपक्ष के तौर पे अगर आपके पार्टी की बात की जाए तो इन साढ़े चार सालों में आपकी पार्टी भी कोई बड़ा मजबूत जन आंदोलन खड़ा नहीं कर पाई?
नहीं, समय समय पर प्रदेश द्वारा निर्धारित हम लोगों का कार्यक्रम, हमारी पार्टी अनुशासनात्मक पार्टी है और जब जब भी पार्टी ने हम लोगों को कार्यक्रम दिया, चाहे वो आक्रोश यात्रा निकालनी हो, हमने गांव-गांव ढाणी ढाणी जाकर के लोगों से रूबरू हुए हैं, लोगों की समस्याएं सुनी हैं और साढ़े चार साल में हमने देखा है कि सड़क, चिकित्सा, पानी और बिजली की पूरी समस्या गांवों के अंदर है। और हम लोगों ने यहाँ पर विधानसभा स्तर पर भी एक आक्रोश रैली निकाली है और आप देखेंगे अगले छः महीने में एक बहुत बड़ा संघर्ष, धरना, प्रदर्शन, आंदोलन का भारतीय जनता पार्टी करने जा रही है और निश्चित रूप से हम लोगों की समस्या बड़े स्तर पर उठाएंगे।
और पिछले चुनाव में भी हमने देखा कि आप आपकी टिकट की दावेदारी को लेकर काफ़ी कयास लगाए जा रहे हैं, तो इस बार क्या लगता है, इस बार भाजपा पार्टी में आपकी टिकट की दावेदारी को लेकर आप टिकट को लेकर आप कितने आश्वस्त हैं अभी?
पिछली बार क्योंकि मैं पार्टी में निरंतर काम कर रहा हूँ, दो बार जिलाध्यक्ष भी रहा, उप प्रधान रहा श्रीडूंगरगढ़ पंचायत समिति में, और अब मैं जनप्रतिनिधि होने के नाते समय समय पर लोगों के सुबह से लेकर शाम तक जो भी काम आते हैं उनको करता रहता हूँ। लोगों का प्यार और स्नेह है। और पिछली बार भी भारतीय जनता पार्टी ने राजस्थान लेवल पर मेरा नाम तय करके दिल्ली भेजा था और ऐन वक्त पर किन्हीं कारणों से राजनीति में सब कुछ संभव है, इसलिए अंतिम समय में मेरी टिकट दिल्ली में कट गई थी और मैं अब की बार पूर्ण रूप से इस बात के लिए आश्वस्त हूँ कि पार्टी निश्चित रूप से एक अच्छे कैंडिडेट होने के नाते, ईमानदार, स्वच्छ छवि होने के नाते मेरा मेरे को टिकट पार्टी देगी, ऐसा मुझे पूरा विश्वास है। फिर भी पार्टी जिसे भी कैंडिडेट बनाएगी, हम सब मिलकर के हम भारतीय जनता पार्टी को जिताने का काम करेंगे, क्योंकि हमारी पार्टी अनुशासनात्मक पार्टी है। कमल का फूल ही हमारा कैंडिडेट है, उम्मीदवार है और कमल का फूल के जिसको टिकट भी देंगे, हम सब मिलकर के यहाँ से भारतीय जनता पार्टी को जिताने का काम करेंगे और श्रीडूंगरगढ़ की जनता के भले के लिए हम आगे पाँच साल तक काम करते रहेंगे।
पूर्व विधायक कृष्णाराम जी नाई भी खुलकर मैदान में है और उन्होंने स्पष्ट साफ कर दिया है कि मैं चुनाव लड़ूंगा, तो क्या लगता है इसका कहीं ना कहीं अगर भाजपा पार्टी को नुकसान हो सकता है कि अगर कृष्णाराम जी चुनाव मैदान में है तो या भाजपा पार्टी कृष्णाराम जी को मनाने का प्रयास करेगी?
कृष्णा राम जी नाई बहुत कद्दावर नेता हैं और मेरे राजनीतिक गुरु भी हैं। मैंने राजनीति उन्हीं से सीखी है, शुरू से ही उनके साथ में मैंने बहुत बरसों बरसों तक काम किया है। वो एक स्वस्थ सभी के और ईमानदार नेता हैं और अब अपने उम्र दराज भी हो गए हैं और निश्चित रूप से वो यदि चुनाव की बात कहते हैं तो मैं समझता हूँ कि अब नई पीढ़ी को आगे आना चाहिए। और कृष्णाराम जी यदि अच्छे कैंडिडेट को भारतीय जनता पार्टी यदि कैंडिडेट को टिकट देती है तो निश्चित रूप से कृष्णाराम जी भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट के साथ में रहेंगे, ऐसा मुझे पूरा विश्वास है, क्योंकि वो उनकी निष्ठा पूरी तरह भारतीय जनता पार्टी से जुड़ी हुई है। पिछली बार किन्हीं परिस्थितियों में उन्होंने जो निर्दलीय चुनाव लड़ लिया, अब मुझे लगता नहीं है कि वो निर्दलीय चुनाव लड़ने की स्थिति में है।
अगर कांग्रेस पार्टी को लेकर लगता है क्या कि वापस इस बार डूंगरगढ़ में या राजस्थान में कांग्रेस पार्टी रिपीट हो सकती है?
कांग्रेस पार्टी की नींव ही अस्थिरता के साथ में पड़ी थी और पार्टी दो धड़े में बटे हुई है। जिस तरह से सचिन पायलट और अशोक गहलोत की लड़ाई जग जाहिर है और अभी भी ये अस्थिरता की ओर है, कब ये गवर्नमेंट चले जाए इसका कोई भरोसा नहीं है। होटलों में चलने वाली सरकार का कोई भरोसा नहीं करेंगे। लोगों के बीच में पूरी परिस्थितियां आ चुकी है और जैसा कि मेरे को अंदरूनी पार्टी से मालूम है कि ऐसे सर्वे भी कांग्रेस ने भी कराए हैं, बीजेपी ने कराए हैं, जिसमें स्पष्ट तौर से इस बात ये बात निकल कर आ गई है कि भारतीय जनता पार्टी डेढ़ सौ से ऊपर सीटें जीतने वाली है। इसलिए कांग्रेस का पत्ता तो यहाँ पर साफ होने वाला है। कांग्रेस का राज अब अंतिम सांस ले रहा है।
जसरासर में जो किसान सम्मेलन हुआ उसमें बड़ी संख्या में लोग आए और उसमें जो वहाँ के स्थानीय नेता रामेश्वर जी डूडी, उन्होंने डूंगरगढ़ में भी बड़ी सभा की निमंत्रण भेजा, तो क्या इस, इसका इफेक्ट या फायदा मिलेगा कांग्रेस को आगामी चुनाव में?
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। श्रीडूंगरगढ़ में अलग तरह का अलग तरह की राजनीति है और यहाँ के लोग बहुत जागरूक हैं। रामेश्वर जी डूडी एक जाट, बड़े जाट नेता भी हैं, एक बड़ी कम्युनिटी से वास्ता भी रखते हैं, लेकिन श्रीडूंगरगढ़ में यहाँ पर अलग स्थितियाँ हैं और यहाँ पर जातिवादी का फैक्टर बहुत कम चलने का चांसेस है, क्योंकि आपने देखा है पिछली बार भी भारतीय जनता पार्टी में जिस तरह से कृष्णाराम जी केवल नाइयों के बहुत कम वोट होने के बाद में, आठ दस हजार वोट होने के बाद में भी उन्होंने यहाँ से तीन तीन बार जीते हैं वो। तो यहाँ पर जाति का फैक्टर चलने वाला नहीं है और ओबीसी वर्ग का, मूल ओबीसी के बहुत बड़े वोट हैं यहाँ पर। तो मैं समझता हूँ यहाँ पर ऐसी कोई जातिवादी वाली बात नहीं है। और जो ये जसरासर का कार्यक्रम है, ये डूडी जी ने बड़ी ताकत और दमखम के साथ में किया था। उसके पीछे मकसद राजनीतिक साधने का है, क्योंकि सचिन पायलट और गहलोत के बीच में जो अदावत चल रही है उसको डैमेज करने के लिए गहलोत जी बड़े जादूगर हैं, उन्होंने डूडी जी को साधने का प्रयास किया है, मुझे ऐसा लगता है।
और इस बार भाजपा के पास कौन-कौन से मुख्य मुद्दे होंगे, क्योंकि लोगों के बीच जा रहे हैं, तो इस बार भाजपा का विजन क्या है, डूंगरगढ़ में किन-किन मुद्दों को लेकर आप लोगों के बीच जा रहे हैं?
भाजपा का मुख्य रूप से मुद्दा तो भ्रष्टाचार मुक्त इस श्रीडूंगरगढ़ विधानसभा क्षेत्र में ईमानदार और भ्रष्टाचार मुक्त यहाँ का प्रशासन हो। दूसरे में किसानों की जो बिजली की समस्या है, वसुंधरा जी के समय जो कुओं पर छः घंटे क्वालिटी और क्वांटिटी के साथ में बिजली मिलती है, अब जिस तरह से ट्रिप हो रहे हैं, जिस तरह से वीसीआर भरी जा रही है, जिस तरह से चार साढ़े चार घंटा ही कुओं पर बिजली मिल रही है, इससे किसान बहुत आहत हैं। अब आप मूंगफली का बिजाई का काम चल रहा है, आगामी अपने एक दो महीनों में आप देखोगे बिजली की किल्लत के साथ में फसलों को बड़ा नुकसान होने वाला है। और जिस तरह केंद्र सरकार में मोदी जी बैठे हैं, उन्होंने किसानों के हित में जिस तरह किसान सम्मान निधि और उसके साथ में जिस तरह मूंगफली के, सरसों के, चने के, गेहूं बाजरा की रेटें दी है, वो आप देख रहे हैं किसानों को खुशहाली की ओर ले जा रही है और किसान बिल्कुल खुश हैं इस बात से। और मोदी जी निरंतर किसानों के हित में काम कर रहे हैं। इन सब फैक्टरों के साथ में हम चुनाव में जाने वाले हैं और भारतीय जनता पार्टी जीतने वाली है।
पिछले दिनों श्रीडूंगरगढ़ में नगर पालिका मामला प्रकरण भी हुआ, तो उसमें बहुत सारे लोगों की ये शिकायत थी कि जो स्थानीय नेता है वो कोई भी खुलकर आगे नहीं आए, सारे साइलेंट थे, इस मुद्दे को लेकर कुछ नहीं बोला, तो इसको लेकर आप क्या कहेंगे कि स्थानीय नेताओं को आगे आना चाहिए?
देखो, मैं नगरपालिका में लगातार 20 साल तक रहा हूँ। अभी मेरा लड़का है, वो भी भरत पार्षद है, वो नगरपालिका में है। और नगरपालिका में जो स्थितियाँ अभी बनी हुई है, ऐसी स्थितियाँ मैंने मेरे जीवन में कभी नहीं देखी। यहाँ पर जिस तरह से ईओ का लगातार ट्रांसफर हो रहा है, जिस तरह डेपुटेशन किया जा रहा है, जिस तरह से शहर के बाहर के लोग आकर के इस नगरपालिका पर कब्जा जमाए हुए हैं, जिस तरह भूमाफियाओं का इस नगरपालिका में अभी बोलबाला, हालांकि मैं इस बात को स्वीकार करता हूं कि ये भारतीय जनता पार्टी का बोर्ड है और बोर्ड होने के बावजूद भी ये स्थितियां बनी है, लेकिन राज का स्वायत्तशासी संस्थाओं में बड़ा असर होता है, चाहे वो पंचायत समिति हो चाहे नगर पालिका हो। जब राज ऊपर में जिस सरकार का होता है वहाँ के अधिकारी लगते हैं, कर्मचारी लगते हैं और अधिकारी कर्मचारी मिलकर के जिस तरह से नगर पालिका में वातावरण खड़ा किया है, जिस तरह से रोज रोज ये किस्से आ रहे हैं, उससे श्रीडूंगरगढ़ की जनता में भी रोष है। और हम सब लोगों ने भी पिछले दिनों देखा है जिस तरह से ईओ के ट्रांसफ़र कभी कांग्रेस वाले करा रहे हैं, कभी कॉमरेड साहब करा रहे हैं, कभी ये डेपुटेशन, कभी वो डेपुटेशन, ये परंपरा ठीक नहीं है और शहर के लिए भी ये अच्छी बात नहीं है।
और श्रीडूंगरगढ़ काफ़ी बड़ा कस्बा है। श्रीडूंगरगढ़ में श्रीडूंगरगढ़ सहित आसपास के सैकड़ों गांव के महिला यात्री पुरुष आते हैं और इस बस यहाँ पे बस स्टैंड की कोई व्यवस्था नहीं है। अगर आंधी तूफान आ जाए तो बैठने की कोई व्यवस्था नहीं है। ग्रामीण महिलाएं हैं वो, उनको बड़ी दिक्कत होती है, कोई सार्वजनिक शौचालय नहीं है। तो क्या लगता है ये चीज़ें श्रीडूंगरगढ़ में होना बेहद ज़रूरी है?
आपकी बात बिल्कुल अक्सर सहमत हूँ मैं इस बात से। और हमने पिछली अपनी भारतीय जनता पार्टी की सरकार में भी हमने बहुत प्रयास किए थे इस संबंध में। और ये जो वन विभाग की ज़मीन है घूम चक्कर के पास वाली, इस ज़मीन पर हमने प्रस्ताव लेकर के भी गए थे मंत्री जी के पास में, लेकिन अंतिम समय में ये मामला अटक गया। मैं आपको पूरा विश्वास दिलाता हूं कि भारतीय जनता पार्टी की अगली सरकार आएगी तो निश्चित रूप से यहाँ पर बस स्टैंड इस वन विभाग की भूमि में बड़ा विशाल बस स्टैंड होगा। लेकिन इस तरह की घोषणाएं मैं सुन रहा हूँ जो हो रही है, लेकिन ये धरातल पर कांग्रेस पार्टी उतने उतारने वाली स्थिति में मैं मुझे नहीं लगता है कि ये घोषणाएं जो बस स्टैंड की अभी कांग्रेस सरकार ने की है वो उतरेगी। भारतीय जनता पार्टी की सरकार आने पर भी एक सुंदर सा अच्छा बस स्टैंड हम वहाँ पर पूरी सुविधाओं के साथ में बनाएंगे। साथ ही अपने श्रीडूंगरगढ़ में स्टेडियम की बड़ी समस्या है, स्टेडियम नहीं है, इतना बड़ा कस्बा होने के बाद में भी एक अच्छा स्टेडियम नहीं है। इसके लिए मैं लगातार प्रयासरत हूँ। मैंने पिछले दिनों उपखंड अधिकारी को भी इस संबंध में ज्ञापन दिया था। फिर मैंने सांसद महोदय से मिलकर के इस स्टेडियम के लिए 10 लाख रुपए स्वीकृत करवाए हैं। उसकी एनआईटी एक दो दिन में अब निकल जाएगी और उसके बाद में भी जो जैसे जैसे राशि की आवश्यकता होगी, मुझे आश्वस्त किया सांसद महोदय ने कि हम और राशि भी इस स्टेडियम के लिए देंगे। इस काम को भी हम आगे आकर के करेंगे। इस तरह से बहुत सी समस्याएं इस शहर की है, उन समस्याओं का समाधान समय समय पर हम करवाते रहेंगे।
दलित लोगों का, दलित नेताओं का अक्सर ही आरोप सोशल मीडिया हम देखते हैं कि वो लगाते रहते हैं कि जो श्रीडूंगरगढ़ के जो नेता है, जनप्रतिनिधि है, वो हमारी अक्सर उपेक्षा करते हैं और हमारे साथ कहीं ना कहीं हर किसी मामले में भेदभाव होता है।
देखिए, दलित भाई, हम तो अन्य पिछड़ा वर्ग और दलित दोनों भाई भाई हैं। हम मिलकर के कभी हमारे बीच में ऐसी कोई बात नहीं रही है और दलितों के लिए और दलितों में भी हमारा उठना बैठना रहता है और दलितों के उत्थान के लिए, दलितों की समस्याओं को लेकर का हम रोज संघर्षरत रहते हैं। और दलित जब हमारी पार्टी का भी यही उद्देश्य है कि अंत्योदय, जो अंतिम पंक्ति में जो व्यक्ति खड़ा है उसको हम अपनी बराबरी पर लाएं, आगे लाएं, इस विजन विजन को लेकर ही चल रहे हैं। और अभी तो केंद्र सरकार में मोदी जी ने साफ रूप से कहा है कि गरीब आदमी को केंद्रित करके सारी योजनाएं मोदी जी बना रहे हैं। आप देखेंगे अगले दिनों में जो दलित वर्ग है उसको बहुत ऊंचे स्तर तक ले जाने वाले हैं। और हमारे दलित नेता अभी माननीय श्री अर्जुन राम जी मेघवाल हैं, वो भी पूरे भारतवर्ष में घूम कर घूम घूम करके और ये काम कर रहे हैं। और हमारी पार्टी ने भी, संगठन में भी दलित एक ऐसी वर्ग का तीन महामंत्री होते हैं हमारे जिले में और मंडल में अपने तीन महामंत्री होते हैं, उसमें हमने पार्टी में संविधान करके एक एक दलित को महामंत्री बनाने का काम किया। इस तरह हम हम अंबेडकर जी के जो सिद्धांत है उनको आगे लेकर के चलने वाले हैं। और भीमराव अंबेडकर के बारे में यदि किसी ने सोचा है तो वो केवल एक भारतीय जनता पार्टी ने सोचा है। उनके सब जितने भी स्थान है वहाँ पर तीर्थ बना दिए हैं, सब जगह निर्माण काम कर रहे हैं। हम उत्सव के साथ अंबेडकर जयंती भी मनाते हैं। दलित हमारे भाई हैं, हम उनके साथ में मिलकर ही सारा काम करते हैं।
क्या लगता है इस बार भारतीय जनता पार्टी है वो श्रीडूंगरगढ़ में अपना परचम लहराएगी?
निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी अब की बार लोगों का मानस पूरा बन गया है और इस कांग्रेस और जो ये कॉमरेड की ये दा, चोली दामन का जो साथ है ये टूटने वाला है निश्चित रूप से। और लोगों ने पूरी तरह से मानस बना लिया है कि मोदी जी ने जिस तरह से 370 धारा हटाई, जिस तरह से राम मंदिर का निर्माण किया, जिस तरह राजश्री योजना है, सुकन्या समृद्धि योजना है, उज्ज्वला गैस योजना है और अनेक तरह की आप देख रहे हैं सारी दीनदयाल उपाध्याय उपाध्याय विद्युत योजना है, अनेक ऐसी योजनाएँ मोदी जी लेकर आ रहे हैं और उन सब बातों को मोदी जी के नाम पर भी हम सब 2024 भी जीतेंगे और 2023 भी भारतीय जनता पार्टी जीतेगी, ऐसा मुझे पूरा विश्वास है।
श्रीडूंगरगढ़ की जनता को क्या संदेश देंगे आप?
श्रीडूंगरगढ़ की जनता को मैं विश्वास यही दिलाना चाहता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी एक राष्ट्रीय पार्टी है और अभी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पटल पर इसकी एक विशेष रूप से साख है और मोदी जी ने 2014 के बाद में 2023 तक आपने देखा है एक भी भ्रष्टाचार का ऐसा मुद्दा नहीं आया है जो कि हमारी पार्टी पर कोई सवालिया निशान पैदा करे। और आप देख रहे हैं जिस तरह रोज़ बम ब्लास्ट होते थे, कभी जयपुर, कभी बॉम्बे, कभी बेंगलोर, कभी लखनऊ, एक भी आतंकवादी कोई घटना यहाँ पर नहीं हुई है। और मोदी जी के आने के बाद में जिस तरह इस देश की साख, चाहे वो अमेरिका हो, जर्मन हो, इंग्लैंड हो, फ्रांस हो, ब्रिटेन हो, चाहे चाइना हो, सब जगह मोदी जी की साख बढ़ी है। और मैं समझता हूँ मोदी जी के नेतृत्व में श्रीडूंगरगढ़ की जनता को मैं पूरा विश्वास दिलाता हूँ कि हम सब ईमानदारी के साथ में इस जनता की सेवा करेंगे। इसलिए आगामी चुनाव में आप कमल के निशान को जिता करके और यहाँ से विधानसभा में एमएलए प्रत्याशी को आप भेजिए, विधानसभा में भेजिए। निश्चित रूप से यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी का विधायक डबल इंजन की सरकार बनाकर केंद्र में सरकार, फिर नीचे भारतीय जनता पार्टी की राजस्थान में सरकार एक विकास के नए आयाम छुएगी, ऐसा मुझे पूरा विश्वास है।
तो हमारे साथ रामगोपाल जी सुथार है, जो भाजपा के कद्दावर नेताओं में इनकी गिनती होती है। और वर्तमान में श्रीडूंगरगढ़ में लोगों के बीच ये लगातार जा रहे हैं, उनकी समस्याएँ सुन रहे हैं और निश्चित तौर से हाल के इन सालों में इनका कद है वो काफ़ी बड़ा है। लगातार पाँच बार ये पार्षद भी रह चुके हैं, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो आम लोगों में इनकी छवि किस तरह की है। और आज इन्होंने खुलकर अपनी बात रखी और इन्होंने कहा कि श्रीडूंगरगढ़ की जनता इस बार भारतीय जनता पार्टी को सपोर्ट करेगी और अगर हमारी सरकार आई, हमारा विधायक आया तो निश्चित तौर से श्रीडूंगरगढ़ में विकास में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। और हमारी ये चुनावी यात्रा लगातार जारी रहेगी। हम गांव गली मोहल्लों से आपको अपडेट करवाते रहेंगे, स्थानीय जनप्रतिनिधियों की राय आप लोगों तक पहुंचाते रहेंगे। आप हम लोगों से लगातार जुड़े रहें। बहुत बहुत धन्यवाद रामगोपाल जी आपका।
धन्यवाद। धन्यवाद अस्कर जी, आप समस्याएँ लोगों की लोगों के बीच में मीडिया के माध्यम से उठा रहे हैं, आपको भी बहुत बहुत साधुवाद। और हम सब आप जो समस्याएँ गाँव में उठा रहे हैं उन समस्याओं को ऊपर तक पहुंचाने का काम करेंगे। जय हिंद, धन्यवाद।